हेलो फ्रेंड्स, मैं हरण प्रताप सिंह आप सभी लोगों का अपने इस एजुकेशनल चैनल पर स्वागत करता हूँ। फ्रेंड्स, आज हम लोग इस वीडियो में रीजनिंग के अंतर्गत कोडिंग डिकोडिंग और कोडिंग और डिकोडिंग के अंतर्गत अक्षर वर्गीकरण के कुछ प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। ऑलरेडी जो है मैं इसके दो पार्ट अपलोड कर चुका हूँ, ये इसका पार्ट नंबर थर्ड है। तो फ्रेंड्स, मैं जो है अक्षर वर्गीकरण के उन सारे प्रश्नों को इंक्लूड करूँगा, उन सारे प्रश्नों को समझाऊँगा जो परीक्षा में आपसे पूछे जा सकते हैं, जिसकी संभावना पूछने की है, उन सारे डिफरेंट टाइप के प्रश्नों को मैं इंक्लूड करूँगा। तो आइए हम लोग हल करते हैं। देखिए यहाँ पर ये पहला प्रश्न दिया गया है। देखिए यहाँ पर इंस्ट्रक्शन लिखा हुआ है कि बताइए कि इनमें से कौन सा ऐसा है जो अन्य से भिन्न है। देखिए यहाँ पर पांच, पांच ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से बाकी चार जो है एक समान है और उन, मतलब उनमें एक निश्चित रिलेशन है, जबकि एक इसमें भिन्न है। तो यही आपको फाइंड आउट करना है कि कौन सा भिन्न है। मैं आपको थोड़ा समय दे रहा हूं ताकि आप भी जो है प्रयास कर लें ये जानने का कि कौन सा इसमें राइट आंसर है। फ्रेंड्स, मैं ज्यादा समय आपको नहीं दूंगा, आप वीडियो को रोक करके जानने का प्रयास कर सकते हैं, आ, अपना जो है प्रयास खुद कर सकते हैं कि कौन सा इसमें जो है राइट आंसर है। तो फ्रेंड्स आइए हम लोग शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पर जो है ये सभी देखिए डिफरेंट सीजन्स के नाम है, ये सभी जो है डिफरेंट सीजन के नाम है, जैसे समर है, विंटर है, स्प्रिंग है और रेनी है। देखिए यहाँ पर मैंने डिफरेंट सीजन के नाम लिख दिए। जैसे देखिए यहाँ पर समर है या सीड वाला या समर मीन्स गर्मी होती है, फिर विंटर है, विंटर में जाड़ा होता है, स्प्रिंग, स्प्रिंग मीन्स बसंत होती है, और नीचे है R A I N Y rainy, rainy means बरसात का मौसम होता है। तो ये बाकी चारों जो है ये चारों डिफरेंट सीजन्स के नाम है, जबकि ये जो है L you C O B से कोई भी सीजन नहीं बन रहा है। तो ये यहाँ पर इसका राइट आंसर ये होगा, मतलब ये जो ये फोर्थ है ये बाकी सबसे भिन्न है। अब ये सेकंड देखते हैं। फिर से दूसरा वाला बताइए कि इसमें कौन सा है जो बाकी से डिफरेंट है। तो फ्रेंड्स इसमें देखिए, देखिए इसमें दो दो अक्षर रिपीटेड है, इसमें डबल ओ है, नीचे वाले में डबल टी है और इसमें डबल एस है। तो दो दो अक्षर रिपीटेड है, जबकि इस वाले में इसमें कोई अक्षर रिपीटेड नहीं है, मतलब दो बार नहीं आया है। तो इसमें जो है ये फर्स्ट वाला यू एस टी ओ यही बाकी सबसे भिन्न है। अब आइए क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं कि यहाँ पर क्वेश्चन नंबर थर्ड है, यहाँ पुट लिखा है, एंड लिखा है, आउल लिखा है, आर्म लिखा है। तो आप बताइए इन चारों में से कौन सा भिन्न है। फ्रेंड्स बताइए आप जो है चारों में से कौन सा भिन्न है।
चलिए मैं बताता हूँ। देखिए यहाँ पर जो एंड है, यह वावेल ई से स्टार्ट है, इसमें वावेल ओ से स्टार्ट है और इसमें वावेल ए से स्टार्ट है। इसका मतलब ये तीनों वर्ड जो है वावेल से स्टार्ट है, जबकि इसमें जो है पी जो है कॉन्सोनेंट से स्टार्ट है। पी किससे स्टार्ट है? कॉन्सोनेंट से। तो राइट आंसर ये है, मतलब ये पुट जो है बाकी सबसे भिन्न है। क्या है? बाकी सबसे भिन्न है। अब एक क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। इसमें देखिए एफ बी आई लिखा है, Q M Q M T लिखा है, वी आर वाई लिखा है और एच ई के लिखा है। तो आपको बताना है कि इन चारों में से कौन सा ऐसा है जो बाकी से भिन्न है। फ्रेंड्स, आप वीडियो रोक करके जो है इसको जानने का प्रयास कर सकते हैं, खुद प्रयास कर सकते हैं। आ, मैं जो है आ, जा, मैं आपको ज्यादा समय नहीं दे सकता क्योंकि वीडियो लंबी हो जाएगी। तो आइए इसको सॉल्व करते हैं। फ्रेंड्स, यहां पर देखिए जो दूसरा जो बीच का मिडल अक्षर है, जैसे बी है, बी से एफ देखिए कितने अक्षर बाद है। बी के बाद क्या आता है? सी, डी, ई और एफ। इसका मतलब ये इससे चार अंक आगे है, ठीक। अब देखिए एफ से जो फर्स्ट लेटर एफ है उससे थर्ड वाला अर्थात आई जो है कितना लेटर आगे है। देखिए एफ के बाद देखिए जी एच आई, अर्थात ये जो है इससे ये तीन लेटर आगे है, ठीक। अब दूसरे वाले में भी देखते हैं क्या वही संबंध है। एम के बाद देखिए कितना क्यू जो है कितना अक्षर आगे है। एम के बाद क्या आएगा? एन ओ पी क्यू, अर्थात ये जो है इससे फोर लेटर आगे है, ये फोर लेटर आगे है। और क्यू से देखिए टी कितना लेटर आगे है, तो क्यू के बाद क्या है? क्यू के बाद आर एस टी, मतलब ये तीन लेटर आगे है। जो ऊपर वाले में संबंध वही नीचे वाले में है। तीसरे वाले में देखिए आर से भी कितना आगे है, चार, तो इसका मतलब इसमें भी चार होना चाहिए। तो आर के बा, बाद क्या आएगा? R S T U V, S T U V, ये भी फोर लेटर आगे है। अब भी से वाई देखिए क्या तीन लेटर आगे है, तो भी के बाद क्या आएगा? डब्ल्यू एक्स वाई, क्या आएगा? डब्ल्यू एक्स वाई। तो ये जो है ये फोर, ये फोर लेटर आगे है और इस भी से वाई जो है ये तीन लेटर आगे है। जबकि नीचे वाले में देखिए, नीचे वाले में ई के बाद यहां पर जो है ई के बाद एच कितने लेटर आगे है, तो ई के बाद आएगा एफ, जी एच एफ ई के बाद एफ जी एच मतलब तीन लेटर, जबकि चार लेटर होना चाहिए। और एच के बाद के कितने लेटर पर है? आई जे के, ये तो ये तो है, ये तो तीन लेटर पर है, लेकिन ये ये फोर लेटर में नहीं है, क्योंकि ई के बाद जो है एफ जी और एच, जबकि कितना होना चाहिए? यह जो है यहाँ पर यहाँ पर फोर लेटर डिफरेंस होना चाहिए, जबकि यहाँ पर ये तीन लेटर का डिफरेंस है। तो यहाँ पर फोर्थ ये जो है सबसे भिन्न है। मैं फिर से बता देता हूं। अब यहां पर देखिए बाकी वाले में जो बीच जो बीच का लेटर है और जो फर्स्ट लेटर है उसमें चार का अंतर है, और फिर जो फर्स्ट लेटर है और लास्ट का है उसमें तीन का अंतर सभी में। जबकि जो लास्ट वाला नीचे है एच ई के है, ई के बाद जो है एच तीन तीन लेटर आगे है, एफ जी एच तीन लेटर आगे है, तो यहां पर ये यह यहां पर इसको फॉलो नहीं करता, तो इसमें चौथा जो है राइट आंसर है। फ्रेंड्स लाइट कट गई है इसलिए थोड़ा सा वीडियो क्वालिटी खराब हो रही है, मैं क्षमा चाहता हूं इसके लिए। अब चूंकि स्टार्ट किया हूं तो कंटिन्यू करूंगा, इसको बीच में स्टॉप नहीं करूंगा। अब यहां पर देखिए B C D N P R K L M और पी क्यू आर। अब इसमें से बताइए कि कौन सा ऐसा है जो बाकी से भिन्न है। मैं थोड़ा समय दे रहा हूं आपको। तो फ्रेंड्स इसमें जो है ये जो है ये बाकी से भिन्न है। कैसे है? क्योंकि यहां पर देखिए सभी अक्षर क्रम में है, बी सी डी ये भी क्रम में है, के एल एम ये भी क्रम में है, पी क्यू आर ये भी क्रम में है, जबकि ये क्रम में नहीं है, क्योंकि इसके बाद एन के बाद क्या है, ओ आएगा, N O P Q R, ठीक है। इस इन, इनके बीच एक एक अक्षर का डिफरेंस है, तो ये बाकी को फॉलो नहीं करता, तो ये रॉन्ग है। इसका कहने मतलब है ये राइट आंसर है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। देखिए यहां लिखा है कि A B D G K C D F I M B C E H L और ई एफ जी आई के, तो इसमें से बताइए कौन सा बाकी से भिन्न है। मैं थोड़ा समय दे रहा हूं आपको। तो आइए फ्रेंड्स देखते हैं, आप वीडियो रोक करके खुद से लगाने का प्रयास कर सकते हैं, मैं ज्यादा समय नहीं दे सकता। देखिए यहां पर देखिए ए और बी के बीच में जीरो का डिफरेंस है, कितने का? जीरो का। और बी से डी के बीच में बी सी डी, सी आया है तो एक का डिफरेंस है। अब डी से जी के बीच में ई एफ जी कितने का? ई एफ दो का डिफरेंस है। और जी से के के बीच में जी के बाद एच आई जे के, जी के बाद F C E F G H I J, इसका मतलब तीन का डिफरेंस है।
कहने मेरा मतलब ये है कि ए और बी के बीच में कोई अक्षर नहीं है, कोई अक्षर मिसिंग नहीं है। बी और डी के बीच में एक अक्षर मिसिंग है, डी और जी के बीच में दो अक्षर मिसिंग है और जी और के के बीच में थ्री लेटर मतलब तीन अक्षर मिसिंग है। उसी तरह नीचे वाले में सी डी, इसके बीच कोई लेटर मिसिंग नहीं है। डी और एफ के बीच में ई एक अक्षर मिसिंग है, एफ और आई के बीच में जी एच, जी एच दो, दो लेटर मिसिंग है। उसके बाद आई और एम के बीच में जे के एल कितना है, तीन लेटर मिसिंग है। उसी तरह इसमें देखिए बी और सी के बीच में कोई अक्षर मिसिंग नहीं है। सी और डी, सी और ई के बीच में सी डी ई क्या है, डी एक अक्षर मिसिंग है। और ई और एच के बीच में एफ जी दो, दो लेटर मिसिंग है। और एच और एल के बीच में आई जे के अर्थात तीन लेटर मिसिंग है। जबकि इसमें देखिए ये चौथा जो वाला जो है इसमें ये फॉलो नहीं करता बाकी को, क्योंकि ई एफ इसमें कोई ई और एफ में जो है कोई, आ, कोई अक्षर मिसिंग नहीं है और एफ, लेकिन इसके बाद ई एफ जी ये तीसरा जो है तीसरा जो है एक क्रम से है, ई एफ जी फिर एच फिर आई फिर जे के, मतलब ये बाकी को अब इसके, इसके यहाँ इन तीनों के बीच ई एफ जी के बीच कोई डिफरेंस नहीं, यहाँ की इसके अक्षर ए, एक अंक का डिफरेंस है, एक अक्षर का, इसके बीच में जो है एक अक्षर का, तो इसका मतलब ये बाकी को फॉलो नहीं करता, तो राइट आंसर ये रहेगा लास्ट वाला चौथा। तो फ्रेंड्स ये रहा कुछ प्रश्न, और भी और सारे प्रश्न भी मैं आपको जितने भी डिफरेंट टाइप के प्रश्न हैं मैं सारे प्रश्न चाहे चाहे जितने भी पार्ट लगे मैं आप लोगों को कंप्लीट कराऊंगा। उसके बाद क्रमशः जो है हम लोग आगे बढ़ेंगे। तो फ्रेंड्स वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, और यदि अच्छा लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब और शेयर कर दीजिए फ्रेंड्स। Thank you.